गीता के दसवें अध्याय का नौवां श्लोक। मच्चित्ता मद्गत प्राणा
मच्चित्ता मद्गतप्राणा
बोधयन्तः परस्परम्
बोधयन्तः परस्परम्
कथयन्तश्च मां नित्यं
कथयन्तश्च मां नित्यं
तुष्यन्ति च रमन्ति च।
तुष्यन्ति च रमन्ति च।
वो जीव जो मेरी भक्ति में लग जाते हैं वो क्या करते हैं? अब इस श्लोक में श्री कृष्ण बताए कि मत चित्ता मत गत प्राणा बोधयंतः परस्परम, उनका चित्त मुझ में लगा रहता, जैसे एक युवक का चित्त युवती में लगा रहता, जैसे एक शराबी का चित्त शराब में लगा रहता, तो वो भक्त का चित्त भगवान में लगा रहता। और किसी का चित्त कहां लगा है ये कैसे पता चलेगा? वो क्या बोलता है इससे आउट हो जाएगा, जो अंदर है वो बाहर आएगा। वो कहां अपने पैसे खर्च करता है इससे पता चलेगा। आप जानना चाहते हैं किसी का मन कहां लगता है, आप उसके चेकबुक को, पासबुक को स्टडी कीजिए। अगर उसका पैसा कारों के खरीदने में लग रहा है, प्रत्येक दो वर्ष के बाद नई कार आए, तो समझे रहिए उसका चित्त कार में लगा हुआ है। अगर उसका पैसा पत्नी के लिए नई सूट खरीदने में बार बार खर्च होता है तो चित्त पत्नी में लगा। अगर वो अधिकांश वो डोनेशन के रूप में ग्रामीण महिलाओं की शिक्षा के लिए जाता है तो उसका चित्त वहां पे है। और जो भगवान के प्रति खर्चा करता है इसका मतलब उसका चित्त भगवान में, तो वो आउट हो जाता है हमारे व्यवहार से, चेष्टा से, वाक्य से।
एक बार एक गुरुजी थे, उनको अपनी गीता को ढकने के लिए दो मीटर कपड़े की आवश्यकता थी। तो उनका एक शिष्य था, उसकी कपड़े की दुकान थी। वे गए दुकान पर और कहा, बेटा मैं आ गया हूं। शिष्य ने कहा, गुरुजी आपका स्वागत है, आपकी दुकान है, बैठिए ना, मेरा जो कुछ है सब आपका ही है। गुरुजी ने कहा, बेटा वो मेरे पास जो गीता है उसको ढकने के लिए दो मीटर कपड़ा चाहिए। शिष्य ने कहा, गुरुजी अभी तो आप देख रहे हैं मैं थोड़ा बिजी हूं, ग्राहक लोग आ रहे हैं, आप ऐसे कीजिए, आप पंद्रह दिन के बाद आ जाइए, आपको कपड़ा मिल जाएगा। गुरुजी ने कहा, ठीक है बेटा। अब वो पंद्रह दिन के बाद फिर से आए, बेटा मैं आ गया हूं। शिष्य ने कहा, गुरुजी आप देख रहे हैं अभी तो ये ग्राहक मुझे इससे बात करनी है, वरना चला जाएगा, फिर मेरा घाटा हो जाएगा, आप पंद्रह दिन बाद आइए, आपको जरूर मिल जाएगा। अब पंद्रह पंद्रह दिन बाद गुरुजी आने लग गए। तो शिष्य की पत्नी देखती थी कि गुरुजी बार बार हमारी दुकान पर क्यों आते। उसने बुलाया, गुरुजी बात क्या है? गुरुजी ने कहा, बेटी वो मुझे रामायण ढकने के लिए दो मीटर कपड़ा चाहिए था, इसलिए मैं आता हूं, लेकिन वो पोस्टपोन करता जाता तुम्हारा पति। तो पत्नी ने कहा, गुरुजी आप चिंता मत कीजिए, कल सुबह आप नौ बजे आ जाइए, आपको कपड़ा मिल जाएगा। गुरुजी ने कहा, ठीक है। रात को जब पतिदेव दुकान बंद करके घर पहुंचे, पत्नी ने कहा, पतिदेव मुझे आपकी दुकान से सबसे बढ़िया कपड़े उसका दो थान चाहिए। पति ने कहा, अरे दुकान बंद हो चुकी है, कल शटर खोलूंगा तो दे दूंगा। नहीं मुझे आज ही चाहिए। क्यों जिद करती हो, मैं बोल रहा हूं ना कि अब शटर खोलने की मुसीबत है, मैं कल दे दूंगा। नहीं मुझे आज ही चाहिए, वरना मैं आपसे बात नहीं करूंगी। पति ने कहा, अच्छा अच्छा अच्छा। वो गया, उसने दुकान खोली, कपड़ा निकाला, दो थान दी पत्नी को। फिर वो गुरुजी आए अगले दिन, पत्नी ने कहा, लीजिए गुरुजी। तो क्या प्रकट होता है कथा से कि उसका गुरुजी से इतना प्रेम था और पत्नी से इतना प्रेम था। तो हम लोगों का प्रेम भगवान से कितना है? थोड़ा सा। देखिए, पाश्चात्य देशों में ईसाई लोग दसवांश निकाल देते हैं, चर्च में डाल देते हैं, और वो अरबों रुपए हमारे भारतवर्ष आते हैं प्रचार के लिए।
और हम भारतीय लोग क्या करते हैं, हिंदू लोग, अरे बड़ी बहादुरी कर ली तो एक परसेंट दान कर दिया अपनी कमाई का, उसमें भी सोचा भाई हमने तो कमाल कर दिया, हमने मंदिर में दो हजार दे दिए, अब वो भगवान भी कृतार्थ हो जाए, हम भी कृतार्थ हो जाए। तो हम लोग अकेले में सोचें, हम सब अपने जीवन की कमाई का कितना हमने दान किया। इसका मतलब अभी हमारा मन भगवान में नहीं लगता। जब लगेगा तो हमारे आचरण से, हमारे व्यवहार से, हमारी वाणी से हम समय को कैसे बांटते हैं, कितना भगवान में लगाते हैं, कितना संसार में लगाते हैं, इस बात से आउट हो जाएगा। तो श्री कृष्ण यहां पर कह रहे हैं अर्जुन, वो मेरे भक्त वो कैसे बन जाते हैं? मत चित्ता, उनका चित्त मुझ में लग जाता। मत गत प्राणा, अपने जीवन को मुझे समर्पित कर देते। बोधयंतः परस्परम, वो एक दूसरे को मेरी चर्चा सुनाते रहते हैं। अरे श्री कृष्ण तो ऐसे हैं, राधा जी की क्या बात कहें, देखो वो वृंदावन धाम ऐसा है। ये स्वाभाविक, जो अच्छा लगेगा उसकी बात करने में सुख मिलेगा। आप एक मां को प्रसन्न करना चाहे तो मां के बच्चे की तारीफ करते, मां विभोर हो जाएगी, ये समझदार व्यक्ति मेरे बच्चे की प्रशंसा कर रहा, क्योंकि मां को बच्चा अच्छा लगता है तो प्रशंसा अच्छी लगती है। ऐसे ही श्री कृष्ण कहते हैं कि वो मेरे भक्त लोग फिर एक दूसरे के बीच में मेरी ही बातें करते हैं। कथयन्तश्च मां नित्यम तुष्यन्ति च रमन्ति च, वो मुझ में संतुष्ट हो जाते हैं और उनका मन मुझ में रमण करता। रमण करने का मतलब रस लेना। देखिए, आप ऑफिस में कार्य करते हैं, रमण नहीं करते, रस नहीं मिलता। और जब घर बैठ के टेलीविजन देखते हैं तो वहां पे रमण करते हैं, यानी रस अनुभूति होती। तो ये इसलिए क्योंकि अभी भगवान से प्रेम नहीं है ना, लेकिन आप में से ही कई ऐसे लोग हैं जो वेट करते रहते हैं, अरे कब साढ़े छह बजेंगे और स्वामी जी का सत्संग मिलेगा। अब मन भगवत विषय में रमण करने लग गया। ये लक्षण कि हमारी भक्ति बढ़ गई। नाम गाने सदा रुचि, आसक्तिस्तद्गुणाख्याने प्रीतिस्तद्वसति स्थले। भक्ति रसामृत सिंधु में रूप गोस्वामी पाद ने लिखा कि वो भाव भक्ति का लक्षण क्या है? इच्छा होती है भगवान के दिव्य धाम में हम रहें।
भगवान का गुणगान सुनते रहे और भगवान का नाम उच्चारण सदा करते रहे। तो ये भगवान में हमारा मन रमण करता है, इससे भगवान की रसानुभूति होती। ये लिंक है बड़ा जबरदस्त। भगवान का नाम तो वो ही है, हम लोग भी कहेंगे राम और शंकर जी भी कहेंगे राम, लेकिन बहुत बड़ा अंतर होगा। शंकर जी जब राम कहेंगे उनको जो रस मिलेगा उसकी हम कल्पना ही नहीं कर सकते। शंकर जी कहते हैं रकारादीनि नामानि शृण्वतो मम पार्वती मनः प्रसन्नतां याति राम नामाभिशंकया। हे पार्वती, मैं जब किसी को रा कहते हुए सुनता हूं तो विभोर हो जाता हूं। ये अभी शायद म कह दे, अर्थात राम कह दे, भले वो व्यक्ति आगे वर्ण कह दे रावण, लेकिन मैं तो राह सुनते ही विभोर हो जाता हूं। इतना रस मिलता है शंकर जी को उसी राम नाम से, तो हम लोगों को नहीं मिलता। इसलिए नाम तो वही है, लेकिन भगवान इतने चालाक हैं कि वो अंदर बैठे हैं। जितनी आपकी भक्ति है उतना ही भगवान अंदर से रस प्रदान करेंगे। अगर आपका भगवान राम से चार आने प्रेम है तो राम नाम से आपको चार आने रस मिलेगा। आपने अपनी भक्ति को बढ़ा के आठ आने कर दिया, भगवान रस को भी बढ़ा के आठ आने कर देंगे। आपने भक्ति को और बढ़ाया, भगवान रस को भी और बढ़ा देंगे। और शंकर जी का इतना दिव्य प्रेम है तो उनको ऐसा ही रस मिलता है। तो रसानुभूति कितनी होती है इससे पता चल जाएगा कि क्या मन वहां पर रमण करता है या नहीं। तो श्री कृष्ण कहते हैं कि मेरे भक्त वो मुझ में रमण करते हैं, मुझसे इतना रस प्राप्त करते हैं, उसके सामने उनको संसार का रस तृण के समान लगता है, इसलिए तृण के समान उसको त्याग देते हैं।